हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे दो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में, लेकिन पहला जो टॉपिक है वो है HINDENBURG। दोस्तों HINDENBURG का नाम तो हम सबने सुना ही है, बिकॉज HINDENBURG जब आया था तो आपको पता ही है कि अडानी ग्रुप का शेयर्स में आपने बड़ा ब्लडबाथ देखा, ये सारे शेयर्स बड़ी तेज़ी से नीचे आए। और अब दोस्तों फिर HINDENBURG दोस्तों आया है बा-, हमारे बाज़ार के अंदर और एक इंपॉर्टेंट फिर ट्वीट किया और अब डेफिनेटली देखिए उस पर चर्चा जो है वो शुरू हो चुकी है। सो दोस्तों HINDENBURG ने यहाँ पर कह सकते हैं कि एक और बॉम्बशेल बेसिकली यहाँ पर ड्रॉप किया है और अब यही देखना है कि क्या फिर से HINDENBURG के ऊपर हमारे बाज़ार के अंदर उससे असर पड़ेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही है कि जिस तरीके की गिरावट हमने नो डाउट अडानी ग्रुप में देखी, बट क्या उसका असर इस बार भी पड़ता हुआ देखने को मिलेगा जिसके ऊपर वो फिर से हो सकता है कि रिपोर्ट लेकर आए। अब ये बात ध्यान रखिएगा बेसिकली कहा क्या गया। तो देखिए सबसे पहली बात तो जो HINDENBURG के द्वारा कहा गया वो आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ। उन्होंने क्या लिखा, उन्होंने बेसिकली एक्स या फिर जिसको हम ट्विटर कहते हैं उस पर देखिए यहाँ पर कहा समथिंग बिग सून इंडिया। अब सबको पता ही है, देखिए HINDENBURG है क्या। HINDENBURG एक शॉर्ट सेलर है। जिनको नहीं पता शॉर्ट सेलर होता क्या है, शॉर्ट सेलर का मतलब बेसिकली जो दोस्तों शेयर्स को बेच देता है बिना उन, उनके पास हुए, और फिर जब वो शेयर का प्राइस नीचे आता है तो उसको वो खरीद कर दे देता है। सिंपल सी बात यह है कि आपके पास फॉर एग्जांपल देखिए आपको एक्स कंपनी के शेयर्स को बेचना है, ठीक है, लेकिन आपके पास एक्स कंपनी के शेयर नहीं है, आपको लगता है कि एक्स कंपनी के शेयर्स के भाव काफ़ी ऊपर है जो नहीं होने चाहिए, तो आप पहले उसको सेल कर देते हैं और जब उसका भाव नीचे आता है तो फिर उसको बाय कर देते हैं, ताकि जो नीचे आएगा तब जब नीचे से आप बाय करेंगे तो डेफिनेटली जो आपने ऊपर बेचा उससे आपका प्रॉफिट ऑटोमेटिकली बन जाता है और उसको ही दोस्तों हमने शॉर्ट सेल कह दिया। तो इस तरीके से शॉर्ट सेल होता है। और पहले भी देखिए इनकी तरह शॉर्ट सेल किया गया था अडानी ग्रुप, और आपको पता है अडानी ग्रुप में जिस तरीके की गिरावट देखने को मिली वो अपने आप में, अ, एक कह सकते हैं कि हिस्ट्री है, राइट। जिस तरीके के यहाँ पर, अ, अडानी ग्रुप के शेयर्स में आपने सेल ऑफ देखा, लगातार शेयर्स गिरते हुए नजर आए, लगातार गिरावट देखने को मिली। फिर देखिए वो मामला सुप्रीम कोर्ट गया और अपने आप में आप कह सकते हैं उसके बाद अडानी ग्रुप के शेयर्स रिकवर भी कर गए। बट द थिंग इज़ कि वो गिरावट अपने आप में काफ़ी बड़ी थी और नो डाउट दोस्तों, अ, मतलब आप समझ सकते हैं उस समय क्या क्या हुआ। अडानी ग्रुप को अपना एफपीओ वापस लेना पड़ गया था, ये आप समझ सकते हैं कि चीज़ें कितनी ख़राब हुई थी। और अब फिर दोस्तों यहाँ पर कह सकते हैं कि HINDENBURG आया है, उन्होंने लिखा है something big soon India, right. अब पता नहीं है कि देखिए किसके ऊपर वो कहने वाले हैं, अभी तक उनके द्वारा कोई भी जो रिपोर्ट है उसको नहीं डाला गया है। आपको मैं क्लियर करता हूँ, कोई भी कंपनी के ऊपर अभी तक दोस्तों यहाँ पर हम कह सकते हैं कि रिपोर्ट नहीं आई है। वेट करना पड़ेगा कि किस कंपनी के ऊपर वो रिपोर्ट लेकर आने वाले हैं। बट ये बात सही है कि देखिए यहाँ पर बाजार के अंदर हो क्या रहा है। With many expecting a big correction in Indian stock market due to valuation concerns, Hindenburg can certainly create a scare among investors even before it comes out with its report. Right, simple सी बात है, HINDENBURG बेसिकली दोस्तों हम कह सकते हैं ना कि, अ, मतलब आप समझ सकते हैं एक हाइप क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है कि लोग समझें और लोग आए उनकी रिपोर्ट को देखें और उस रिपोर्ट के बाद बेसिकली उसके अंदर पैनिक क्रिएट हो जाए, ये सब देखिए HINDENBURG करना चाह रहा है। डेफिनेटली उनके ट्वीट का मतलब ये था, अगर चाहते तो वो डायरेक्ट रिपोर्ट के साथ आ सकते थे, बट वो रिपोर्ट के साथ नहीं आए। उन्होंने एक हाइप बनाने की पूरी कोशिश की है और वो हाइप बनाने में कितना कामयाब हुए ये तो डेफिनेटली जब वो रिपोर्ट लाएंगे जो जिस भी कंपनी पर, उसके क्या रिएक्शन देखने को मिलता है वो है। लेकिन नो डाउट चर्चा तो होना स्टार्ट हो चुकी है और चर्चा हो क्यों ना, बिकॉज आप देख सकते हैं Adani Enterprises Limited is likely to launch a one billion dollar share sale by mid September. ये भी अपने आप में एक इंटरेस्टिंग बात है कि अडानी ग्रुप के ऊपर वापस से क्या रिपोर्ट लेकर आ सकते हैं, बिकॉज अडानी एंटरप्राइजेस फिर से दोस्तों एक बिलियन डॉलर की शेयर सेल करना चाहती है। सब समझ सकते हैं कि सारी चीज़ों को लेकर अब क्या होगा, ये देखने वाली बात है। क्योंकि जब रिपोर्ट आई थी तो ढाई बिलियन डॉलर देखिए आप समझ सकते हैं यहाँ पर अडानी ग्रुप के चले गए थे और ये अपने आप में बहुत बड़ी डेफिनेटली कह सकते हैं प्रॉब्लम हो गई थी अडानी ग्रुप के लिए। सो लेट्स सी होता क्या है। अभी तक तो देखिए कोई रिपोर्ट जो है वो निकल कर नहीं आई है। अब बहुत बातें चल रही है, कोई कह रहा है कि देखिए फाइनेंशियल मार्केट्स पर ही आएगी, राइट, हमारे मार्केट्स में फाइनेंशियल कंपनीज पर ही आएगी। स्पेसिफिकली हो सकता है कि बैंक्स target हो, हो सकता है कि देखिए कोई अदर बड़ा ग्रुप target हो। अब किसी को नहीं पता कि किस पर आएगी, but no doubt let's see होता क्या है, ठीक है। तो ये तो HINDENBURG के ऊपर बात है। जैसे मैंने कहा अभी हमको कोई शेयर पता नहीं है, कंपनी पता नहीं है, लेकिन एक कंपनी जो डेफिनेटली मंडे को गिरती हुई नजर आएगी और उसका HINDENBURG से कोई लेना देना नहीं है, और उस कंपनी का नाम है Bharat Dynamics. Bharat Dynamics से दोस्तों करीबन 1.13% की गिरावट हमको देखने को मिली, तेज़ी देखने को मिली थी फ्राइडे के सेशन में, बाजार के साथ ये भी बढ़िया किया। लेकिन जिस तरीके के दोस्तों नतीजे निकल कर आए हैं Bharat Dynamics के, ये शेयर डेफिनेटली एक बड़ा कंटेंडर है जहां पर गिरावट देखने को मिलेगी। हुआ क्या है, नंबर्स दोस्तों आए कंपनी के और नंबर्स आए हैं बेहद ख़राब, मतलब आप सोच नहीं सकते इतने नंबर्स ख़राब हैं। कंपनी की सेल दोस्तों 298 करोड़ से घटकर सीधा 191 करोड़ पर आ गई है। 36% कंपनी की सेल में आपको गिरावट देखने को मिली है। कंपनी का एबिट दोस्तों करीबन 32.6 करोड़ के नेगेटिव था, राइट, 32.6 करोड़ नेगेटिव था, अब वो 52.3 करोड़ नेगेटिव हो चुका है, 60% का ड्रॉप। इससे प्रीवियस क्वार्टर में कंपनी का दोस्तों जो एबिट था वो 316 करोड़ का था। अब ऑब्वियस सी बात है, ये बात ध्यान रखिएगा मार्च क्वार्टर बढ़िया रहता है तो उसको हम एनालाइज नहीं कर सकते कि ऐसे तो मार्च क्वार्टर से तो बहुत ही बड़ा आपको रेवेन्यू में ड्रॉप देखने को मिल रहा है, एबिट में ड्रॉप देखने को मिल रहा है। मार्च क्वार्टर अलग रहता है, उसको हम नहीं कंपेयर कर सकते क्यू ऑन क्यू बेसिस पे। लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी, जो कंपनी का मुनाफा 41 करोड़ का था, मात्र 7 करोड़ का मुनाफा रह गया है, यानी करीबन 83% का बिग ड्रॉप हमको कंपनी के प्रॉफिट में देखने को मिला है। जो कंपनी का प्रॉफिट क्यू ऑन क्यू था उसमें तो ऑब्वियस बात है एक बहुत ही बड़ा ड्रॉप है। ईपीएस दोस्तों कंपनी का पिछले साल तक सेम क्वार्टर में 1.14 का था, अब मात्र 20 पैसे का रह गया। यानी कंपनी पहले अपने एक शेयर पे एक रुपये चौदह पैसे कमा रही थी, तो अब वो दोस्तों बस 20 पैसे रह गया। आप समझ सकते हैं। सो इस तरीके के Bharat Dynamics के खराब नंबर्स आते हुए नजर आए हैं और कंपनी ने हर पैरामीटर पर काफ़ी खराब प्रदर्शन किया है। मार्जिन्स की अगर बात करते हो तो कंपनी के मार्जिन्स नेगेटिव में आ चुके हैं 27.37% के, राइट। लास्ट ईयर तक ये 10.96% नेगेटिव थे।
तो बात बताने वाली यही है कि दोस्तों Bharat Dynamics एक ऐसा शेयर जिसने इन्वेस्टर्स को दमदार रिटर्न डिलीवर करे। मतलब अगर आप शेयर को देखेंगे तो अपने आप में एक बहुत अच्छा पैसा बना है। अभी 1434 पर ज़रूर ट्रेड कर रहा है, बट 1795 का इसका बावन हफ्तों का हाई है। लगातार शेयर ने दोस्तों बढ़िया किया, लेकिन जिस तरीके के नंबर्स आए हैं उसके कारण कंपनी की वैल्यूएशन आप देखिए नब्बे के पी पे आपको ये एक डिफेंस कंपनी अवेलेबल है और जो इंडस्ट्री का पी है वो भी डेफिनेटली इतना ही है। तो ये बात सही है कि इंडस्ट्री के आसपास चल रहा है, बट जो नंबर्स है वो स्पेसिफिकली ख़राब है। और ये बात ध्यान रखिएगा, कोई शेयर जब एक साल के अंदर आपको अनबिलीवेबल रिटर्न देता हुआ नजर आता है और फिर उसके बाद जब नंबर्स इस तरीके के आते हैं तो मार्केट्स उसको पसंद नहीं करता है। Bharat Dynamics के नंबर्स के बाद ऐसा लगता है कि देखिए मंडे को ये एक बहुत बड़ा कंटेंडर है जिसमें आपको बहुत अच्छी खासी गिरावट देखने को मिलेगी। कितना गिरेगा ये अपने आप में क्वेश्चन है। पाँच परसेंट गिरता है, दस परसेंट गिरता है, पंद्रह परसेंट गिरता है, तो हमको डेफिनेटली पता चलेगा मंडे को ही। बट नो डाउट जो जिस तरीके के नंबर्स हैं वो काफ़ी ख़राब है। अगर लास्ट एक महीने में भी आप देखेंगे तो डिफेंस स्टॉक्स के अंदर जो आपको एक बहुत बढ़िया तेज़ी देखने को मिल रही थी वो स्टीम थोड़ा सा हटता हुआ नजर आ रहा है। और जब इस प्रकार की कंपनी नंबर्स पेश करेगी तो नो डाउट दोस्तों यहाँ पर जो तेज़ी हम लगातार देख रहे थे वो तेज़ी भी थोड़ी सी गायब हुई है, राइट। इस एक महीने में आप देखिए बारह परसेंट शेयर करेक्ट हो चुका है। शेयर का जो बावन हफ्तों का लो है ज़रूर साढ़े चार सौ का है, बट जो इंपॉर्टेंट बात है वो यही है कि एक महीने के बिल्कुल निचले स्तर के आसपास ही स्टॉक हमको ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। कोई बहुत बड़ा यहाँ पर आपको स्टॉक के अंदर वापस से रिकवरी है वो नज़र नहीं आएगी, लेकिन लास्ट छः महीने में रिटर्न्स आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया है। पाँच साल में आप रिटर्न्स देखिए 868% शेयर चला है। अब मैं ये नहीं कहता कि देखिए कोई एक क्वार्टर के बाद कंपनी खराब हो जाती है, बट नो डाउट रिएक्शन अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करते हैं और स्पेसिफिकली मंडे की बात करते हैं तो ये आपको जो, जो भी इसके ऊपर रिएक्शन है वो नेगेटिव ही नजर आएगा। तो कितना गिरेगा ये तो नो डाउट मंडे को पता चलेगा। बट ये बात सही है कि स्टॉक में एक गैप डाउन ओपनिंग के संकेत काफ़ी दिख रहे हैं, बिकॉज नंबर्स जैसा मैंने कहा हमको बहुत वर्स आते हुए नजर आए। और मैं आपको यही कहूँगा कि अब थोड़ा सा पी एस यूज़ में सावधान रहिए। हो सकता है कि देखिए HINDENBURG पी एस यू पे रिपोर्ट निकाल दे, राइट। वो बेसिकली मुझे जिस तरीके से उनका target लगते हैं वो target लगते हैं जो सबसे ज़्यादा बढ़िया कर रहे होते हैं, ये देखा है मैंने। HINDENBURG ने लास्ट टाइम भी अगर आपको याद होगा तो अडानी ग्रुप अपने आप में one of the most favourite हम कह सकते हैं बाज़ार का था। और जैसे ही देखिए उसको target किया, आप कह सकते हैं आज अडानी ग्रुप चलता है लेकिन नो डाउट उतना फेवरेट नहीं होगा। एग्जैक्टली देखिए सिचुएशन मेरे हिसाब से पी एस यूज़ की भी अभी यही है, बिल्कुल फेवरेट है मार्केट्स के, बट नो डाउट पिछले एक महीने से ऑलरेडी करेक्ट होते हुए नजर आए। तो हो सकता है कि पी एस यूज़ कंपनीज पर लेके आ जाए, बट स्टिल ये कहूँगा कि उनकी जो रिपोर्ट है उसको आग बंद करके विश्वास ना करे, खुद समझे, खुद पढ़े, फिर लगाए। बिकॉज अगर आप हाइंडसाइट में देखते हैं तो नो डाउट गिरावट हुई, बट आज अगर आप अडानी ग्रुप के शेयर्स को देखते हैं तो रिकवरी काफ़ी अच्छी आई है, राइट। बल्कि जिन लेवल्स पर वो थे वहाँ से क्या शेयर्स चले हैं, तो ये भी अपने आप में एक बड़ी बात है। सो ये आपको समझना पड़ेगा कि हो सकता है कि बस वो शॉर्ट सेल करने के लिए अपने फ़ायदे के लिए आते हैं। ऑलमोस्ट हमेशा बात ये बात ध्यान रखिएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि देखिए अडानी ग्रुप बिल्कुल सही है, बट स्टिल ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कंपनी की वैल्यूएशंस मार्केट सही तरीके से तय करता है और शॉर्ट टर्म में तो कुछ भी हो सकता है, ये आपको पता ही है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक करिएगा, आपका व्यू बताइएगा HINDENBURG और Bharat Dynamics दोनों के नंबर्स पे कि आपको क्या लगता है HINDENBURG किस पर रिपोर्ट ला सकता है, पहला ना क्वेश्चन ये, और Bharat Dynamics कितना गिर सकता है मंडे को, ये मुझे बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends watching this video.